सु गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रियलमी की एक नए अपकमिक स्मार्टफॉन की जो की रियलमी 9 स्रीच के अंदर आपको देखने को मिलने वाला है जिया दोस्तों ये स्मार्टफॉन होने वाला है रियलमी 9i स्मार्टफॉन जो की 10 जनवरी को वियतनाम मे देखने को मिल सकता है इस फॉन के रिगार्डिंग दोस्तों सभी कनफर्म स्पैक्स निकल कर आ चुके हैं इसके साथ दोस्तों का डिजाइन वगरा भी कनफर्म हो चुका है तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे इस फॉन की सभी स्पैक्स के बारे में इसकी डिजाइन के बारे में इसके साथ ही दोस्तों हम जानेंगे कि यह स्मार्टफॉन आपको किस प्राइच पर देखने को मिलेगा और इंडिया के अंदर कब तक यह लॉंच हो सकता है तो सौगत अब सबका टेक रोच पर जानकारी के लिए विडियो में अंट तक बने रहें और देखते हैं दोस्तों की कैसा स्मार्टफॉन यह आप सब के लिए रहने वाला है अगर फ्रेंट साइट की बात करते हैं तो यहां पर आपको एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है इसके साथ ही वेजल्स वगरा भी काफी वतले हैं और का दोस्तों सिलिम हैं फॉन की डिस्प्ले के बारे में तो यहां पर आपको 6.6 इंच की एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि एक LCD आई-पेस डिस्प्ले रहने वाली है साथी Full HD Plus Resolution यहां पर आपको देखने को मिलेगा इसके साथ ही गईस यहां पर अच्छी बात यह रहेगी कि आपको MediaTek का Helio G90T processor यहां पर आपको मिलने वाला है लेकिन latest leaks की माने तो यहां पर आपको Qualcomm की तरफ से Snapdragon 680 processor दिया जाएगा जो कि एक 4G processor है और अभी हाली में October के महिने में लांच किया गया है तो काफी कमाल के दोस्तों आप यहां पर gaming बगरा कर सकते हैं और कोई भी normal task को आप असानी से यहां पर complete कर पाएंगे इसके लावब गईस यहां पर आपको 6GB और 8GB की remnants देखने को मिलेंगे जो की 128GB तक की switch के साथ में आएंगे जिसे आप Microcard के मदद से 512GB तक बढ़ा सकते हैं तो performance के मामले में दोस्तों काफी कमाल का smartphone यह रहने वाला है और काफी कमाल का experience दोस्तों आप इस phone के अंदर ले पाएंगे अब अगर performance के बाद दोस्तों बात करते हैं phone के अंदर camera setup के बारे में तो यहां पर दोस्तों आपको rear में triple camera setup दिया जाएगा जिसका man sensor रहेगा दोस्तों 50MP का इसके साथ ही guys 8MP का wide angle lens and 2MP का depth sensor यहां पर आपको मिलता है तो काफी दोस्तों video recording भी आप यहां पर कर पाएंगे अगर selfie camera के बारे में बात करें गई इस तो यहां पर आपको 16 Megapixel का एक selfie camera पंचोल के cutout के अंदर दिया जाएगा जिससे काफी कमाल की दोस्तों selfies और video calling बगर आप कर सकते हैं तो camera wise भी दोस्तों काफी decent camera setup यहां पर आपको दिया गया है और काफी कमाल की दोस्तों आप यहां पर camera quality expect कर सकते हैं अगर camera setup के बाद करते हैं फॉन के अंदर बैटरी की तो इस फॉन के अंदर आपको फॉन की बड़ी बैटरी दी जाएगी जो कि 33 वाट के फास्ट चारजिंग सपोर्ट के साथ में आईगी तो बैटी 3.5 mm का audio jack और USB Type-C का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा इसके लब अगई से स्मार्ट फॉन Android 11 पर वर्क करेगा तो 4G connectivity के साथ में काफी कमाल की स्पीड यहां पर आपको मिलेगी अब अगर बात करते हैं दोस्तों फॉन की प्राइजिंग की तो इस फॉन की प्राइजिंग के बारे में आप में इस फॉन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या फॉन को लेने में इंट्रेस्टेट होंगे अगर आपको कोई और भी कमेंट हो तो दोस्तों आप वो भी लिख सकते हैं फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो चलागा हो तो वीडियो झाल झाल